राजगर से ये बड़ी और एहम जौनकावी सामने आ रही है जहां सड़ाख हाथसे में 13 लोगों की मौत की खबर बताई जा रही है ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं जो आपर CM डॉक्टर मोहन यादव ने भी इस हाथसे पर दुख चताया है ये हम जौनकावी सामने आ रही हो नोंने कहा कि राजस्थान के जालावार जुले के 13 लोगों की मौत काफी दुखद है हम राजस्थान सरकार के इस संपर्क में हैं साथी इसी हमने कहा कि गंभीर मरीजो को भुपाल भी रत्पर कर दिया क्या है ये बड़ी खबर इस वक की सामने आ रही है जोहां राजकर से तरक हाथसे में 13 लोगों की मौत की एक खबर सामने आ रही है साथी बता दे जौक्टर मोहन यादव ने इस हाथसे पर यहरा दुख व्यक्त किया है आप तीवी स्क्वीन पर ये एक्स पर किया हुआ पोस्ट भी देख सकते हैं जाओने लिखा कि ये जो हाथसा हुआ है ये 13 लोगों की जो मौत हुई है वो काफी दुखद है बता दे की बारातियों से भरी ट्रैक्टर ट्रॉली पर्टी और इस हाथसे में 13 लोगों की मौत की खबर सामने आ रही है वोई हाथसे में 25 से जादा लोग घायल भी बताय जा रहे हैं और दो गंबीर गायलों को गोपाल रेफर किया गया है बड़ी खबर सामने आ रही है मरने वाले सभी लोग राजस्थान के बताय जा रहे है जालवार से राजकड ये बरात आई थी और इस दौरान ये क्रैक्टर ट्रॉली पर्टी और इस हाथसे में करीब 13 लोगों की मौत हो गई वही सियम डॉक्टर मोहन यादव ने भी इस हाथसे पर दुख जताया है उन्होंने एक्स पर पोस्ट किया है आप देख सकते हैं उन्होंने लिखा कि राजस्थान के जालवार जुले के 13 लोगों की मौत काफी उख़द है हम राजस्थान सरकार के संपर्क में हैं ये बड़ी और एहम जौनकावी आपको बता रहे हैं जोहां सियम मोहन यादव दुख व्यक्त करते हुए नसर आ रहे हैं और गंभील मवीजो को वोपाल भी रेफ़र कर दिया गया है ये बाजकर से बड़ी खबर सामने आ रही है जोहां सरकार से में 13 लोगों की मौत हुई है बता दे कि बदात्यों से भरी ट्रैक्टर टॉली परटी इस हाथे में 13 लोग की मौत हो गई और 25 से ज्यादा लोग गायल बताया जा रहे है